हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं railway ALP भर्ती 2024 से संबंधित बहुत बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स के मन में आ रहे एक सवाल के बारे में कि सर एएलपी की तो वैकेंसी आई है परंतु बहुत ही ज़्यादा कम आई है, लेकिन इसमें आखिर Technician की वैकेंसी क्यों नहीं आई है। तो सारी जानकारी आपको डिटेल में मालूम चल जाएगी। उससे पहले यदि अगर अभी तक आपने Umang Study यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा Railway भर्ती की हर पल की अपडेट के लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक इन्फॉर्मेशन है। मैं मानता हूं कि वैकेंसी बहुत ही ज़्यादा कम आई है और हम लोग इसके लिए लड़ाई भी लड़ेंगे वैकेंसी को बढ़वाने के लिए, लेकिन तब तक के लिए आप सभी स्टूडेंट्स को पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं छोड़नी है। तो पढ़ाई आपकी कैसी चल रही है इसको आप कहाँ से चेक करेंगे, तो मॉक टेस्ट लगाने के बाद चेक करेंगे कि आपकी जो पढ़ाई का स्तर है वो कैसा है। और कहाँ से मॉक टेस्ट लगाएंगे, तो आरआरबी एएलपी का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है सीबीटी वन और सीबीटी टू का, ये आप सभी स्टूडेंट्स को मिल जाएगा टेक्स्ट बुक के ऊपर। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथ ही कमेंट सेक्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके हमारा कूपन कोड है UMANG10, इस कूपन कोड को आप जैसे ही लग-, अप्लाई करेंगे आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने के लिए हम लोग आ चुका हूं Umang Study का Official टेलीग्राम चैनल पर, और यहाँ पे जैसे ही आप टेलीग्राम को विजिट करेंगे तो एक फाइल्स वाला सेक्शन पे जाएंगे तो जितने भी डॉक्यूमेंट्स और पीडीएफ्स होते हैं यहाँ पे सभी आपको एक जगह पे मिल जाएंगे। तो बारह बारह दो हज़ार तेईस को रात के 10 बजे हम लोगों ने एक पीडीएफ आप सभी स्टूडेंट के साथ शेयर किया था, जिसका टाइटल था A L P A C S dated ग्यारह बारह दो हज़ार तेईस one dot P D F. Okay, इस लिंक पर जैसे हम क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके का एक पीडीएफ ओपन होगा। ये आपके सामने वो Official पीडीएफ फ्रेंड देख सकते हैं, government of India, ministry of railways, railway board. ये नोटिस नंबर है, यहाँ पे डेट है आरबी नंबर एक सौ छत्तीस बटे दो हज़ार तेईस, डेट है ग्यारह बारह दो हज़ार तेईस का, और ये आपका Official वेबसाइट पर भी है, तो वहाँ से भी आप लोग इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे इस नोटिस का जो सब्जेक्ट है ये बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। Railway बोर्ड से की तरफ से ये लेटर सभी को भेजा गया था, जितने भी आपके जनरल मैनेजर्स हैं उन सभी को यहाँ पे भेजा गया था। और यहाँ पे देखेंगे सब्जेक्ट क्या था, सब्जेक्ट था आप लोगों का clarification regarding minimum prescribed educational qualification for direct recruitment to the post of assistant loco pilot in level 2 regarding. ये देख सकते हैं यहाँ पे ग्यारह बारह यानी कि 11 दिसंबर 2023 को ये नोटिस जारी हुआ है, और इसके लगभग एक महीने के कुछ दिनों के बाद यानी कि 20 जनवरी को आप सभी स्टूडेंट्स एप्लीकेशन फॉर्म भी अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं जब यहाँ पे, अ, मतलब कि डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के इंटरनल नोटिस के माध्यम से जब चर्चा चल रही थी तो वहाँ पे केवल और केवल किससे, किसके क्वालिफिकेशन की बात की जा रही थी, तो एएलपी के क्वालिफिकेशन की बात की जा रही थी। यहाँ पे दूर दूर तक भी Technician की क्वालिफिकेशन की कोई भी चर्चा नहीं हो रही थी। और हम लोगों ने आपको बताया था कि पिछली बार जो भर्ती हुई थी वो 2018 में हुई थी, इस बार जो भर्ती हो रही है लगभग पूरे के पूरे 6 वर्षों के बाद हो रही है। तो Railway अपनी ज़रूरतों के अनुसार भर्तियों में जो भी उनको लगता है कि बदलाव किया जाना चाहिए अपने अनुसार वो बदलाव करती है। और उसके बाद देखेंगे तो यहाँ पे जो भी आपका एसीएस मेंशन किया गया था, ये एसीएस में जो भी चीज़ें डिटेल दी गई थी, अभी जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है, वहाँ पे आप लोगों को सेम चीज़ें देखने को मिलेगी। यहाँ पे देखिए एडवांस करेक्शन स्लिप नंबर 284 यहाँ पे देखिए जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की गई थी ए नंबर में था आईटीआई इन स्पेसिफाइड ट्रेड या एक्ट अप्रेंटिसशिप और तो सबसे पहले जो स्पेसिफाइड ट्रेड्स की बात की गई थी, ये आपके सामने वो ट्रेड्स का लिस्ट है, यहाँ पे देखेंगे ए से लेकर के पूरा का पूरा आप लोगों का ओ तक है, यानी कि टोटल नंबर्स की बात करते हैं तो यहाँ पे ए से लेकर के ओ तक टोटल 15 ट्रेड्स की बात की गई थी। अब हम लोगों का जो आ, मतलब कि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जो Official नोटिफिकेशन आई है उसमें देखते हैं टोटल कितने ट्रेड्स की बात की गई है। अब आइए फ्रेंड्स एक एक ट्रेड्स को हम लोग यहाँ पे मैच करके देखते हैं कि यहाँ पे जो भी 15 ट्रेड्स मेंशन किए गए हैं, ये जो हम लोगों का मतलब कि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में नोटिफिकेशन आया है, इसके 15 ट्रेड्स के साथ ये मैच करते कि नहीं करते हैं। यहाँ पे देखिए फर्स्ट में फिटर की बात की गई है तो यहाँ पे भी देखेंगे फर्स्ट में आप लोग का फिटर की बात की गई, ठीक है। सेकंड आप लोग का इलेक्ट्रीशियन है, यहाँ पे भी सेकंड आप लोग का इलेक्ट्रीशियन है। थर्ड आप लोग का इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, यहाँ पे भी थर्ड में आप लोग का इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक है, ठीक है। फोर्थ में यहाँ पे आप लोग का मिल राइट स्लैश मेंटेनेंस है, यहाँ पे भी फोर्थ में आप लोग का मिल राइट स्लैश मेंटेनेंस है। फिफ्थ में यहाँ पे आप लोग का मैकेनिक ब्रैकेट में रेडियो एंड टीवी है तो यहाँ पे भी देखेंगे आप लोग का फिफ्थ में मैकेनिक है, सिक्स्थ में भी यहाँ पे सेम है, मैकेनिक रेडियो एंड टीवी, ठीक है। छठा में यहाँ पे आप लोग का इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, यहाँ पे सातवां में आप लोग का इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, ठीक है। यहाँ पे चूंकि मैकेनिक दो बार मेंशन है इसलिए नीचे में एक नंबर आप लोग का बढ़ गया है, ठीक है। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे नेक्स्ट आप लोगों का मैकेनिक मोटर व्हीकल है, यहाँ पे भी देखेंगे मैकेनिक मोटर व्हीकल है। नेक्स्ट आप लोग का वायरमैन है, यहाँ पे भी आप लोग का वायरमैन है। नेक्स्ट आप लोग का ट्रैक्टर मशीन है, यहाँ पे भी आप लोग का ट्रैक्टर मशीन है। थोड़ा सा हम लोग और आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे देखिए आर्मेचर एंड कॉयल वाइंडर है, यहाँ पे भी आप लोग का आर्मेचर एंड कॉयल वाइंडर है, ठीक है, एक्जैक्टली सेम टू सेम है। नेक्स्ट आप लोग का मैकेनिक डीजल है, तो यहाँ पे भी देखिए मैकेनिक डीजल है। नेक्स्ट आप लोग का हीट इंजन है, यहाँ पे भी आप लोग का हीट इंजन है। नेक्स्ट टर्नर है, यहाँ पे भी टर्नर है। नेक्स्ट मशीनिस्ट है, यहाँ पे भी मशीनिस्ट है। नेक्स्ट आप लोग का रेफ्रिजरेशन एसी मैकेनिक है, यहाँ पे भी आप लोग का refrigeration and AC mechanic, AC का यहाँ पे फुल फॉर्म लिखा गया है एयर कंडीशनिंग मैकेनिक। और उसके बाद यहाँ पे बात की गई है matriculation slash S S L C plus course completed act apprenticeship in the trades mention above. और और में बी में यहाँ पे बात की गई थी कि matriculation slash S S L C plus three year diploma in mechanical, electrical, electronics, automobile engineering और combination of various streams of these engineering discipline from a recognised institution in lieu of ITI, ठीक है। नोट में यहाँ पे कहा गया है कि degree in the engineering discipline as above will be acceptable in lieu of diploma in engineering. इस नोटिस में भी देखिए सेम बात की गई थी। नोट वन में combination of various streams of trades of engineering discipline from a recognised institution institution in lieu of ITI will be allowed. Second point में कहा गया था degree in the engineering discipline as above will be also be acceptable in lieu of diploma in engineering. तो इन दोनों नोटिस से एक बात तो स्पष्ट रूप से क्लियर हो जाती है फ्रेंड कि ये जो वैकेंसी आई है इसकी तैयारियां लगभग बहुत पहले से चल रही थी। तो यदि अगर आप सभी स्टूडेंट लोग चाहते हैं कि Technician की वैकेंसी जारी हो और इस वैकेंसी को बहुत ही ज़्यादा बड़ी संख्या में बढ़ाया जाए तो प्रोटेस्ट के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है।